Vaishno Devi ji k darshan करते करते जानिए कि साल में कितने तरह के नवरात्रि आते हैं, कौन कौन सी तिथि को आती हैं और उसमें भी शारदीय नवरात्रि का इतिहास क्या है। तो साल में कुल पांच नवरात्रि आते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे shakambari navratri. सिर्फ यही नवरात्रि हैं जो अष्टमी से पूर्णिमा तक होते हैं। बाकी के सभी नवरात्रि प्रतिपदा यानी एकम को पड़वा को शुरू होते हैं और नवमी पे ख़त्म होते हैं। तो पौष मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी से लेके पूर्णिमा तक होते हैं शाकंभरी नवरात्र, जो लगभग दिसंबर या जनवरी में होते हैं, यानी आप ऐसा समझ सकते हैं साल की शुरुआत में होते हैं। उसके बाद आते हैं गुप्त नवरात्र। ये माघ मास की प्रतिपदा से नवमी तक रहते हैं। ये आते हैं जनवरी फरवरी के बीच में या जनवरी के एंड में या फरवरी के स्टार्ट में। तीसरे नवरात्र होते हैं वसंत नवरात्र। ये आते हैं चैत्र मास प्रतिपदा को स्टार्ट होते हैं एकम को, और ये आते हैं मार्च एंड में या अप्रैल की शुरुआत में। उसके बाद में आते हैं गुप्त नवरात्र। ये आते हैं आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से स्टार्ट होकर नवमी तक रहते हैं और ये आते हैं लगभग जून जुलाई। और मैं इन शारदीय नवरात्र के बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, जो आते हैं दीपावली से पहले, जिसे जिसमें गुजरात में डांडिया खेला जाता है और गरबा किया जाता है। वेस्ट बंगाल में मूर्तियों के पंडाल लगाए जाते हैं। तो ये आते हैं अश्विन मास की शुक्ल प्रतिपदा से शुक्ल मास की नवमी तक। कामाख्या देवी में shakambari navratri को छोड़कर बाकी के चारों नवरात्र सोलह दिन के होते हैं, जो कृष्ण पक्ष की नवमी से शुक्ल पक्ष की नवमी तक रहते हैं, यानी लगभग सोलह दिन तक चलते हैं। तो आप समझते हैं कि शाकंभरी नवरात्र क्यों मनाए जाते हैं। तो एक दुर्गम दैत्य था, तो वो पूरे विश्व पर विजय पाना चाहता था और वो जानता था कि देवता को हराए के बिना वो ये नहीं कर सकता, और देवता को तभी हराया जा सकता है कि अगर उनसे वेदों की शक्ति छीन ली जाए। तो उसने ब्रह्मा जी की एक हज़ार साल तक हिमालय पर्वत पर तपस्या की और वरदान पाया कि उसे संपूर्ण वेद दे दिए जाएं और उन्हें वेदों की शक्ति मिल जाए। तो शक्ति पा लेने की वजह से वेदों की सारे देवता शक्तिहीन हो गए और बारिश होनी बंद हो गई, अकाल पड़ने लगा और जीवन समाप्त होने लगा। तब देवताओं ने और इंसानों ने जाकर माता जगदम्बा से प्रार्थना की कि वो वेदों की रक्षा करें और उनकी जीवन की रक्षा करें। तब देवताओं की प्रार्थनाओं से प्रसन्न होकर माँ जगदम्बा ने एक अवतार लिया, जिससे बारिश हुई और जीवन जो समाप्त हो रहा था फिर से फलने फूलने लगा। साग भाजी हर तरफ होने लगी, इसीलिए शाक भाजी पे से उनका नाम पड़ा शाकंभरी देवी। शाकंभरी देवी जी का शक्तिपीठ है सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में। और माँ ने जब अवतार लिया तो उनकी सौ आंखें थीं, जिसमें से पानी निकलने लगा और वर्षा होने लगी। तो सौ आंखें होने की वजह से उनका दूसरा नाम शताशी भी है। तो शाकंभरी नवरात्र में माँ की पूजा करने वालों की कभी भी खाने पीने की कमी नहीं होती। उसके बाद माता ने दुर्गम राक्षस से युद्ध किया, उसके सभी राक्षसों को मार के, दुर्गम राक्षस को मार के वेद वापस लाए और आज हमारी सृष्टि माँ शाकंभरी की कृपा से चल रही है। तो अगर आज से पहले आपने ये कथा नहीं सुनी थी तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखेगा और लोगों तक भी अपने वेद पहुंचाने में मदद करिएगा। जय माता दी, जय शाकंभरी माँ। ऐसी ही अनकथी कथाओं सुनने के लिए और अनदेखे मंदिरों के दर्शन करने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब चैनल Roz ek mandir k darshan।